Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में 4 Bit Binary Counter यानी कि MOD 16 Counter की जानकारी लेंगे। MOD 16 Counter का कंस्ट्रक्शन क्या है, वर्किंग क्या है, वो हम यहाँ पे इस वीडियो में देखेंगे। 4 Bit Binary Counter को असिंक्रोनस Counter कहा जाता है। असिंक्रोनस क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पे हम सिर्फ फर्स्ट Flip-Flop को क्लॉक पल्स देते हैं और उसका जो आउटपुट होगा वो उसके नेक्स्ट वाले Flip-Flop की क्लॉक पल्स होती है। तो ये जो 4 Bit Binary Counter है वो चार Flip-Flop जो जे के Flip-Flop है उनको जोड़ के बनाया जाता है। यहाँ पे हमने चार जे के Flip flops का यूज किया है। All the flip flops are negative edge triggered. तो यहाँ पे जो हमने क्लॉक पल्स यूज की है वो हम negative edge triggered clock pulse use करते हैं। निगेटिव एज है ये कहाँ से हमें पता लगता है? तो ये जो क्लॉक पल्स है इसमें यहाँ पे ये बबल हमने लगाया है। जहाँ पे भी बबल लगाया हुआ होता है वो होता है निगेटिव। तो ये हमने negative edge triggered clock pulse यहाँ पे यूज की है। J and K inputs are connected to the plus VCC. तो ये जो सारे Flip flops है उनके जो ये J और K inputs है उनको हमने कॉमन में कनेक्ट किया है और वो हमने प्लस VCC को दिया है। Then output of a flip flop A is given to clock pulse of flip flop B and so on. जो कि मैंने अभी बताया था, ए Flip-Flop का जो भी आउटपुट है वो उसके नेक्स्ट यानी कि बी Flip-Flop की क्लॉक पल्स होती है। बी का जो आउटपुट है वो सी की क्लॉक पल्स है, सी का आउटपुट है वो डी की क्लॉक पल्स है। इस तरह से इसका कंस्ट्रक्शन होता है। और इस पूरे सर्किट की जो इनिशियल स्टेट है वो 0 0 0 0 होती है। अब ये है MOD 16 Counter. MOD 16 यानी कि यहाँ पे 0 से लेके 15 तक के नंबर हमें दिखेंगे। अब हम इसका वर्किंग देखेंगे यूजिंग this waveform. ये फर्स्ट वाली जो वेवफॉर्म है, ये जो स्क्वायर वेव है, ये हमारी क्लॉक है। तो इस तरह से हम ये यहाँ पे फर्स्ट ए Flip-Flop को क्लॉक पल्स देंगे। अब ये है निगेटिव एज ट्रिगर्ड, यानी कि जब भी ये क्लॉक पल्स 1 से 0 में कन्वर्ट होंगी, ये इसकी निगेटिव एज आएगी, उस टाइम पे जो ए Flip-Flop है वहां पे हमें आउटपुट मिलेगा, यानी कि वहां से इस नेक्स्ट वाले Flip-Flop को क्लॉक पल्स मिलेगी।
तो इस तरह से हम जहाँ पे भी वन से ज़ीरो में कन्वर्ट हो रहा है, निगेटिव एज में जा रहा है, वहाँ पे हम एरो बना लेंगे ताकि हमें समझने में आसानी हो। और इस तरह से यहाँ पे देखो, ये है वन से ज़ीरो में कन्वर्ट हो रहा है, तब तक ये जो ए Flip-Flop है उसका जो आउटपुट है वो ज़ीरो ही रहता है, बट उस मोमेंट पे वो ज़ीरो से वन में चला जाता है, टॉगल हो जाता है और फिर से वो वन ही रहता है जब तक उसे नेक्स्ट निगेटिव क्लॉक पल्स नहीं मिलती। और जब ये नेक्स्ट निगेटिव क्लॉक पल्स उसे मिलती है फिर से वो टॉगल हो जाएगा और ज़ीरो में चला जाएगा और यही साइकिल इस तरह से कंटिन्यू होती रहेगी हर एक निगेटिव क्लॉक पल्स के टाइम पे। अब ये जो ए है ये है हमारा इस बी Flip-Flop का क्लॉक पल्स। तो अब हम इसे देखेंगे, यहाँ पे भी सेम प्रोसेस फॉलो होगी। जब क्लॉक पल्स वन से ज़ीरो में कन्वर्ट होंगी उसी टाइम पे जो नेक्स्ट Flip-Flop है उसका जो भी वेवफॉर्म है वो टॉगल होगा ज़ीरो से वन पे। तो इस तरह से यहाँ पे भी हम निगेटिव पल्स को मार्क कर लेंगे और वहीं पे हम उसे टॉगल करेंगे। तो इस तरह से ये ज़ीरो रहेगा, जब निगेटिव पल्स आ जाएगी उस टाइम पे ये ज़ीरो से वन हो जाएगा और कंटिन्यू चलता रहेगा, फिर से ज़ीरो हो जाएगा, कंटिन्यू, फिर से वन, कंटिन्यू, इस तरह से ये चलता रहेगा। अब ये जो बी का आउटपुट है वो सी के लिए क्लॉक पल्स है। तो अब हम इस बी वाले वेवफॉर्म में सारे जो टॉगल हो रहे हैं निगेटिव क्लॉक पल्स है वहां पे एरो मार्क कर लेंगे ताकि हमें समझने में आसानी हो। और ये जो सी वाला Flip-Flop है उसका आउटपुट कंटिन्यूअसली ज़ीरो रहेगा और जब यहाँ पे निगेटिव क्लॉक पल्स आएगी वो ज़ीरो से वन में टॉगल हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, फिर से ये वन रहेगा, फिर से निगेटिव क्लॉक पल्स को ज़ीरो में जाएगा, फिर से ज़ीरो है वन हो जाएगा निगेटिव क्लॉक पल्स के टाइम और फिर ज़ीरो हो जाएगा। इस तरह से यह साइकिल कंटिन्यू होती है। और अब ये जो सी वाला Flip-Flop है उसका जो आउटपुट है वो डी के लिए है उसका क्लॉक पल्स यानी कि इनपुट। तो सेम इसके निगेटिव क्लॉक पल्स पे ये टॉगल हो जाएगा और पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरह से ये पूरा बाइनरी काउंटर वर्क करता है। अब हम देखेंगे कि यहाँ पे हमें आउटपुट किस तरह से मिल रहा है। तो ये देखो, ये है हमारा क्लॉक पल्स जो हमने यहाँ पे दिया है डी सी बी ए। इस तरह से ये है एम एस बी, ये है एल एस बी। तो ये जो ए Flip-Flop है ये उसका आउटपुट है, ये बी का, ये सी का और ये डी का। अब यहाँ पे देखो, A B C D zero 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 होता है जीरो क्लॉक पल्स पे। तो यहाँ पे देखो सब जीरो है। उसके बाद ए जो है वह वन होता है और ये बाकी तीनों ही का आउटपुट जो है वो जीरो ही रहता है। तो यहाँ पे देखो ये जो फर्स्ट क्लॉक पल्स है उस टाइम पे ये ए जो है ये वन है और ये जीरो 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 है। इसी तरह से सेकेंड क्लॉक पल्स पे ये जो ए है वो जीरो में कन्वर्ट हो गया है, यहाँ पे ये जीरो है, बट ये जो बी है ये वन है, सी जीरो है और डी जीरो है। तो यहाँ पे देखो सेकेंड क्लॉक पल्स पे ए जीरो है, बी वन है, सी जीरो है और डी भी जीरो है। इसी तरह से थर्ड क्लॉक पल्स पे, थर्ड पे ए जो है ये वन में कन्वर्ट हो गया है, ये वन है, ये बी जो है ये तो वन ही है, सी जीरो है और डी भी जीरो है। तो यहाँ पे देखो ए वन है, बी वन है, सी जीरो है, डी जीरो है। इस तरह से ये पूरा टेबल हमें यहाँ पे इस जीरो से लेके सिक्सटीन तक के क्लॉक पल्स में मिलता है। फिफ्टीन तक हमें सारे नंबर्स मिलते हैं और सिक्सटीन पे ये फिर से जीरो जीरो हो जाता है, यानी कि इसकी प्रोसेस यहाँ से फिर से चालू हो जाती है। इस तरह से ये पूरा फोर बीट बाइनरी काउंटर यानी कि मॉड सिक्सटीन काउंटर वर्क करता है। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट या क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। वीडियो आपको कैसे लगा वो भी आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.